Hey guys welcome back to another video और आज हम बात करने वाले हैं biopharmaceutics के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के सॉल्यूशन के पार्ट टू के बारे में, क्योंकि इससे पहले वाले वीडियो में मैं आपको biopharmaceutics के फर्स्ट और सेकंड यूनिट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सॉल्यूशन दे चुका हूँ। तो आज हम बात करेंगे थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ यूनिट की। तो हमारी जो पहली और दूसरी यूनिट है, इसमें से जो है ज़्यादातर जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ज़्यादातर क्वेश्चंस का वेटेज इन्हीं दोनों यूनिट में से बनता है, यानी ज़्यादातर क्वेश्चन इन्हीं यूनिट्स में से आते हैं और पाँच नंबर के, सात नंबर के क्वेश्चन जो है इसी यूनिट में से पूछे जाते हैं। और जो हमारी थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ यूनिट है, इसमें से जो लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, दस नंबर के क्वेश्चन बनते हैं और कुछ क्वेश्चन है जो पाँच और सात नंबर के भी बनते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चंस हैं और कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। तो वीडियो को देखना, क्योंकि कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो स्किप करके देखोगे तो थोड़ा सा आप मिस कर जाओगे चीज़ों को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले मैं आपको दो क्वेश्चंस के बारे में बता दूं, ये हमारी यूनिट टू के हैं जो मैंने पिछली वीडियो में कवर नहीं कर पाए थे, जबकि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो पहला जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो in vitro in vivo correlation आता है, पाँच नंबर में पूछा जाता है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप इसे पढ़ लेना। और जो दूसरा क्वेश्चन है वो बायो इक्विवेलेंस से आता है। तो हालांकि बायो इक्विवेलेंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बहुत ही कम चांस है कि इसे जो पूछा जाए, क्योंकि बायो अवेलेबिलिटी को ज़्यादा पूछा जाता है, बायो इक्विवेलेंस को बहुत ही जो है कम केसेज में पूछा जाता है। तो आप जो है थोड़ी सी रीडिंग मार लें, इसलिए मैंने इसे प्रोवाइड करा दिया है। तो दोनों के नोट्स मैंने यहाँ पे दे दिए हैं, in vitro in vivo correlation, और इसे हम शॉर्ट फॉर्म में आई वी आई वी सी भी बोलते हैं। और एग्जाम में जो आपसे शॉर्ट फॉर्म में भी पूछ सकता है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। और अगर आपसे पूछा जाता है आई वी आई वी सी, ठीक है, तो इसमें, इस, तो इसका मतलब है in vitro in vivo correlation. तो आपको इसकी डेफिनेशन पढ़नी है और इसके कुछ एप्लीकेशंस हैं वो भी आपको पढ़ने हैं, और आपको इसकी सारी जो डिटेल्स हैं छोटी मोटी ये आपको पढ़ लेनी है। इसके बाद आपको आईवी, आईवी कोरिलेशन लेवल्स भी आपको पढ़ने हैं। तो और इसी तरह से आपको जो है इसे कंप्लीट करना है। तो छोटा सा है, ज़्यादा नहीं है, तीन चार पेज का जो नोट्स हैं इसके, तो मैंने यहाँ पे प्रोवाइड करा दिए हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। और सेकंड जो क्वेश्चन बनता है वो इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आप इसे रीड कर लेना। तो बायो इक्विवेलेंस है, तो बायो इक्विवेलेंस के बारे में मैं इसमें बेसिक जो इन्फॉर्मेशन है उसकी दे चुका हूँ और ऑब्जेक्टिव इसके आपको बताने हैं। और कुछ इंपॉर्टेंट जो टर्म्स होते हैं जैसे इक्विवेलेंस, केमिकल इक्विवेलेंस क्या होते हैं, फार्मास्यूटिकल इक्विवेलेंस क्या होते हैं, है ना, और बायो इक्विवेलेंस क्या होता है, थेराप्यूटिक इक्विवेलेंस क्या होते हैं, ये सब आपको पता होना चाहिए। हो सकता है कि दो दो नंबर में आपसे पूछ लें, तो इन्हें आपको मिस नहीं करना है, छोटी छोटी डेफिनेशन आपको सारी याद करनी है। और फिर आपको इसके कोई डिजाइंस के बारे में भी अगर पूछा जाता है बायो इक्विवेलेंस, तो आपको जो है डिजाइंस की स्टडी के बारे में भी पूछा जाएगा, तो आपको इसे कंप्लीट लिखना है। अगर बायो इक्विवेलेंस पूछा जाता है तो पाँच नंबर का आंसर जो है बन जाता है। और यहाँ पे इसके कुछ एडवांटेज दिए हैं और ड्रॉबैक्स भी दिए हैं जो आपको पढ़ने हैं। अब बात करते हैं हमारी इंपॉर्टेंट यूनिट, यूनिट थर्ड। तो इसमें से जो कौन से क्वेश्चन आते हैं, तो हमारी थर्ड और फोर्थ यूनिट है, इसमें से जो गिने चुने क्वेश्चन आते हैं और पहले से ही जो एज्यूम कर सकते हैं कि कौन से क्वेश्चन आने हैं। तो इसमें से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो असल पूछा ही जाता है और इस बार भी पूछा ही जाएगा। तो इसमें जो कंपार्टमेंट मॉडल के बारे में आपको बताना है।
और इसमें जो एक कंपार्टमेंट मॉडल है जो हमारा वन कंपार्टमेंट ओपन मॉडल और in case of IV bolus administration, ठीक है। तो आपको इसके बारे में डिटेल देनी है। पहले तो आपको जो है बताना है कि कंपार्टमेंट मॉडल्स क्या होते हैं। इसके बाद जो एक जो है आपको एक जो मॉडल है वो आपको डिस्कस करना है जो है one compartment open model in case of IV bolus administration. तो पहले आपको डिटेल्स देनी है कंपार्टमेंट मॉडल्स क्या होते हैं, यूजेस बताने हैं कंपार्टमेंट मॉडल्स के, फिर आपको जो अप्रोचेस बतानी है कि कितने टाइप के मॉडल्स होते हैं। तो कंपार्टमेंटिंग तो कंपार्टमेंट मॉडलिंग होती है, नॉन कंपार्टमेंटल एनालिसिस और फिजियोलॉजिक मॉडलिंग होती है। तो बेसिकली आपको इसमें कंपार्टमेंट मॉडल पढ़ना है जो कि जो कि आपका इंपॉर्टेंट और एग्जाम में भी इसी में से क्वेश्चन आता है। तो पहले हम डिफाइन करेंगे कंपार्टमेंट मॉडल क्या होता है, तो इसे आपको पढ़ लेना है। सारी चीज़ें ईजी वे में मैंने आपको प्रोवाइड करा दी हैं। और फिर आपको कैटेगरीज बतानी है कि कंपार्टमेंट मॉडल में कितनी कैटेगरीज, तो दो कैटेगरी होती हैं और दोनों कैटेगरीज को आपको डिफाइन करना है। और इसी तरह से इसके अलग अलग मॉडल्स दिए हैं, ये आपको देखना है। बहुत ही सिंपल है, जब आप इन नोट्स को जो है रीड करोगे तो बहुत आसान तरीके से आप जो है बता दोगे और लिख दोगे, तो कुछ भी ज़्यादा टफ वाली बात नहीं है। और सेकंड हमारा क्वेश्चन इसी में से बन जाता है, ये कंप्लीट क्वेश्चन था। तो अगर कंपार्टमेंट मॉडल आपसे पूछा जाता है तो जो मैंने आपको ये चीज़ें प्रोवाइड कराई हैं ये आप लिख देना। और अगर आपसे पूछा जाता है कि one compartment open model in case of IV bolus injection, तो अगर ये पूछा जाता है तो इसमें आपको ये सारी चीज़ें बतानी है। और अगर दोनों को मिला के पूछ लिया जाता है तो जो है ये दस नंबर का क्वेश्चन बन जाता है। वैसे से अलग अलग पूछा जाएगा तो पाँच और सात नंबर में पूछा जाएगा। तो इस तरह से जो है मैंने इसे डिफाइन कर दिया। इसमें कुछ इक्वेशंस वगैरह हैं, ये सारी चीज़ें आपको दी हैं, तो आपको इसे रटना है। आप जिस तरीके से आप पढ़ना चाहो वैसे पढ़ लेना, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आपको किसी भी तरीके से याद करना है अच्छे तरीके से, और ये आपको पाँच सात नंबर आसानी से दिला देगा। तो ये हमारा in case of IV bolus administration. और नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन आता है वो आता है discuss about various pharmacokinetic parameters and their calculations. तो यहाँ पे सारी चीज़ें दी हैं, फार्माकोकाइनेटिक पैरामीटर्स क्या होते हैं, तो इसमें अलग अलग जो है चीज़ों के बारे में बताया है, जैसे एलिमिनेशन ऑफ रेट कांस्टेंट, ठीक है, के ई के बारे में इसके सिग्निफिकेंस और एप्लीकेशंस बताएँ, और एलिमिनेशन ऑफ हाफ लाइफ है ना, टी हाफ दिया है तो इसके बारे में बताया, इसके सिग्निफिकेंस और एप्लीकेशंस दिए हैं। इसी तरह से क्या है एपरेंट वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन, ये क्या छोटी छोटी डेफिनेशंस टाइप की हैं जो क्या यूज होती हैं, तो इन्हें आपको पढ़ना है इसमें। और एरिया अंडर द कर्व, ठीक है, A U C, absorption rate constant, K A, ठीक है, तो ये सारी क्या चीज़ें क्या है ये आगे जाके जो यूज होने वाले हैं, तो आपको इनके बारे में पढ़ना है। और इसी तरह से इनके सिग्निफिकेंस एप्लीकेशन दिए हैं, और रीनल क्लियरेंस के बारे में भी आपने पढ़ा होगा, तो सी एल, ठीक है, तो इसके बारे में भी आपको पढ़ना है। और इसके अलावा इसके सिग्निफिकेंट और एप्लीकेशंस दिए हैं जो आपको पढ़ने हैं। फिर आ जाती है हमारी यूनिट फोर, तो इसमें से भी गिने चुने क्वेश्चन हैं जो पूछे जाते हैं। तो सबसे पहला इसमें से क्वेश्चन बन जाता है वही हमारा explain two compartment open model. तो यूनिट थ्री है, उसमें हमने पढ़े थे वन कंपार्टमेंट ओपन मॉडल, और इसमें हमें पढ़ना है टू कंपार्टमेंट ओपन मॉडल, ठीक है। और ये भी हमें सेम आईवी बॉलस इंजेक्शन का पढ़ना है, जैसे हमने वन कंपार्टमेंट ओपन मॉडल में पढ़ा था, इसी तरह सेम हमें टू कंपार्टमेंट में पढ़ना है, क्योंकि आईवी बॉलस ही हमारा इंपॉर्टेंट है और यही पूछा जाता है। और अगर दोनों यूनिट में से कोई क्वेश्चन आते हैं तो यही वाले आते हैं।
तो दोनों के बारे में मैंने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर दिया है। सिंपल राइटिंग है, कोई दिक्कत नहीं आएगी और सिंपल नोट्स हैं। और कोई भी आपको प्रॉब्लम आए तो आप पूछ सकते हो। ये ग्राफ आपको ध्यान रखने हैं, ग्राफ आपको ज़रूर बनाने हैं, तभी आपको जो है प्रॉपर नंबर मिलेंगे। ये इक्वेशंस आपको बना बना के देखनी है, आप इसे प्रॉपर एक तरीके से जो है प्रैक्टिस करना है इसकी लिख के, तभी आप जो है इसे कर पाएंगे। और यहाँ पे इसके मेथड दिए हैं रेजिडुअल के, ठीक है। इस तरह से जो है कंप्लीट हमारा क्वेश्चन बन जाता है। ग्राफ का आपको ध्यान रखना है, कोई भी चीज़ आपको छोड़नी नहीं है। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन बनता है discuss loading and maintenance of dose. तो इसमें से क्या है, बेसिकली यूनिट फोर में से दो तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। या तो जो आपसे पूछ लिया जाएगा two compartment open model in case of IV administration, ठीक है। तो या तो हमारा वो क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, अगर वो उसे नहीं पूछा जाता है तो आपसे जो है discuss loading and maintenance of dose पूछा जाएगा, ठीक है। तो ये पूछा जाएगा। और इसके साथ एक और हमारा पार्ट होता है जिसे मैं आपको दिखा देता हूँ, काइनेटिक्स ऑफ मल्टीपल डोजिंग। तो इसमें से दो तरह के जो है, इसमें क्या तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। एक तो हमारा वही हो गया टू कंपार्टमेंट ओपन मॉडल का, और एक हमारा loading and maintenance of drug हो गया, और एक काइनेटिक्स ऑफ मल्टीपल डोजिंग। तो लोडिंग एंड मेंटेनेंस और ये काइनेटिक ऑफ मल्टीपल डोज ऐसे एक साथ पूछ सकते हैं, इन तीनों को अलग अलग भी पूछ सकते हैं, या फिर क्या है इन तीनों को छोड़ के जो एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं वो हमारा two compartment two compartment open model, ठीक है। तो इस तरह से जो है क्वेश्चन पूछा जाता है और दोनों के बारे में आपको पढ़ना है। सिंपल नोट्स हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और आपको ग्राफ्स वगैरह बना के देख लेना है, अलग सिंपल है, ग्राफ्स में कुछ है नहीं ज़्यादा, तो आप जो है आसानी से कर लोगे। और नेक्स्ट हमारी आती है यूनिट फाइव। तो इसमें से भी गिने चुने क्वेश्चंस आते हैं। तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि यूनिट वन और टू में से जो है ज़्यादातर क्वेश्चन का वेट ही रहता है, और थर्ड फोर्थ फिफ्थ यूनिट में से गिने चुने क्वेश्चन हैं जो असल पूछे जाते हैं। और तो हमारा यूनिट फिफ्थ में से जो है एक क्वेश्चन आता है हमारा नॉन लीनियर फार्माकोकाइनेटिक्स, और इसके कॉजेस जो है पूछ सकते हैं। तो या तो आपसे इंट्रोडक्शन पूछ लें केवल नॉन लीनियर फार्माकोकाइनेटिक्स का, या फिर जो आपसे कॉजेस पूछ सकते हैं। तो दोनों या फिर दोनों को मिला के क्वेश्चन पूछा जा सकता है, पाँच सात नंबर में आता है। तो यहाँ पे मैंने दोनों चीज़ों के बारे में बता दिया है, और इसके अलावा कॉजेस भी मैंने यहाँ पे आपको बता दिए। तो बहुत आसान तरीके से आप जो पढ़ सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी आपको। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, सबसे लास्ट क्वेश्चन है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर अगर नॉन लीनियर फार्माकोकाइनेटिक आपसे नहीं पूछा जाता है तो आपसे जो है ये पूछा जाएगा जो हमारा मिकेलिस मेंटन इक्वेशन, ठीक है। तो ये भी हमारी जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अगर ये पूछा जाएगा तो वो वाला क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, अगर उसे पूछा जाता है तो ये वाला नहीं पूछेंगे। यानी दो ही इसमें से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जिसमें से कोई भी पूछ सकते हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारा है मिकेलिस मेंटन इक्वेशन, ठीक है। तो ज़्यादा ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, हालांकि इसमें इक्वेशंस वगैरह दिए हैं तो इतनी भी टफ नहीं है। जब आप इसे करोगे, करके देखोगे पेन से, तो आप जो दिक्कत नहीं आएगी। आप इसकी प्रैक्टिस जरूर कर लेना और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दस नंबर में भी पूछा जाता है। तो सारी चीज़ें मैंने बता दी हैं और अच्छे तरीके से इक्वेशंस को मैंने डिफाइन कर दिया, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको पढ़ने में। और ग्राफ आप देख लेना, हालांकि मैं ज़्यादा मैंने मेहनत नहीं की, अच्छे तरीके से लाइन्स नहीं खींची हैं, पर सब कुछ आपको समझ में आ रहा होगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और इसी तरह से हमारी जो ये जो क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो जाती है। तीन चार पेज का है, आपको ध्यान रखना है, ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी आपको याद करने में, और आप इसकी प्रैक्टिस ज़रूर कर लेना तो आपका काम हो जाएगा।
और यहाँ पे हमारी जो एक सॉल्यूशन है वो ख़त्म हो चुका है। इसके अलावा मैं आपको बता दूँ, ये छोटी मोटी डेफिनेशंस रहती हैं, बायो क्या होती है biopharmaceutics, है ना, बायो ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है, तो ये सारी चीज़ें क्या है, छोटी छोटी जो डेफिनेशंस हैं ये क्या है, आप जब पढ़ोगे तो उसी में से जो है वैसे ही कवर हो जाएंगी, तो आप जो है ना कहीं से कर लेना। वैसे क्या अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि क्या पूछा जाएगा छोटी छोटी डेफिनेशंस में, तो आप जब ये लॉन्ग क्वेश्चन करोगे तो इसी में से क्या है हमारी छोटी छोटी डेफिनेशंस बन जाती हैं, तो उन्हें आप कर लेना। तो यहाँ पे हमारा सॉल्यूशन तो फिनिश हो चुका है और biopharmaceutics के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैं यहाँ पे आपको कवर करा चुका हूँ। और ज़्यादा लंबे चौड़े नोट्स मैंने नहीं बनाए, जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वही मैंने बनाए हैं। तो इन सबको अच्छे तरीके से कर लेना, आपके पास अभी टाइम है। और जिनका एग्जाम हो चुका है उनके लिए आ, मैं सॉरी बोलना चाहूँगा क्योंकि मेरे पास इतना टाइम नहीं था, तो मैंने जो है उन्हें सही टाइम पे प्रोवाइड नहीं करा पाए। तो अब आगे के जो क्वेश्चंस आंसर होने वाले हैं, जो अदर जो सब्जेक्ट हैं, उनके मैं कोशिश करूँगा कि आपको प्रोवाइड करा पाऊँ। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। कोई भी दिक्कत आती है और कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप जो है कमेंट करके पूछ लेना। और इसके जो नोट्स वगैरह हैं वो Telegram चैनल पे आपको अवेलेबल हो जाएंगे। और मिलते हैं अगली वीडियो में नए लेक्चर्स के साथ, जिसमें हम कवर करेंगे सॉल्यूशन ऑफ बायोटेक्नोलॉजी, है ना। तो बायोटेक्नोलॉजी का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो मैं आपको दे ही चुका हूँ और साथ में उसका सॉल्यूशन जो है मैं आपको अगले वीडियो में प्रोवाइड करा दूंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.